हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि आप price action के बेसिस पे कैसे ट्रेड ले सकते हो। कहने का मतलब है कि अभी आप चार्ट पे देखिए, बहुत सारे आपको price action देखने को मिलेंगे। तो इन सब के बेसिस पे हम कैसे ट्रेड ले सकते हैं, ये जो आपको चार्ट दिख रहा है, इस चार्ट में क्या-क्या पैटर्न बना है और उन सारे पैटर्न के बेसिस पे हम अपना ट्रेडिंग डिसीजंस कैसे ले सकते हैं, कब डिफरेंट सिचुएशन में हमें कैसे ट्रेड करना, वो मैं आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन करने जा रहा हूं। तो यहाँ पे हमने टाटा एलेक्सी के डेली चार्ट को लिया और हमने स्टॉक्स को रैंडमली पिक किया है, कोई सिलेक्शन नहीं किया है। तो अगर आपको price action सीखना है, चार्ट रीडिंग सीखना है और चार्ट में जो पैटर्न बनता है उसके बेसिस पे अगर आपको ट्रेड लेना है तो आप कोई रैंडम स्टॉक्स पिक कीजिए और वहां पे देखिए कि क्या-क्या पैटर्न हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं और प्रीवियस एक साल में हम कितना ट्रेड ले पा रहे हैं। तो यहाँ पे हम अप्रैल 2021 से हम ले रहे हैं और आगे हम जाएंगे आज की डेट के अकॉर्डिंग, यानी टेंथ ऑफ अगस्त 2022 तक जाएंगे और हम देखेंगे कि यहाँ पे क्या-क्या ट्रेड जनरेट हुआ है, हम चार्ट पैटर्न के बेसिस पे क्या-क्या ट्रेड सेटअप तैयार कर सकते हैं, क्या-क्या ट्रेड ले सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए। अब चार्ट पे आपको क्या आइडेंटिफाई करना, सबसे पहला स्टेप है कि हमें डिफरेंट चार्ट पैटर्न को आइडेंटिफाई करना और उसके बेसिस पे हम अपना ट्रेडिंग डिसीजंस आसानी से ले सकते हैं। अगर आपने डिफरेंट चार्ट पैटर्न के बारे में स्टडी नहीं किया है तो इन सब के ऊपर हमने डिटेल वीडियो बना रखा है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नहीं तो आप आई बटन पे भी क्लिक करके एक एक करके डिफरेंट चार्ट पैटर्न को देख सकते हैं। तो सिर्फ चार्ट पैटर्न के बारे में नॉलेज रखना जरूरी नहीं है, नॉलेज के साथ साथ उसका प्रैक्टिकल यूटिलाइजेशन भी जरूरी है, जो कि मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। और सिर्फ नॉलेज रखने से स्टॉक मार्केट आपको रिवॉर्ड नहीं देता, प्रॉफिट नहीं देता, ये मैं आपसे बार-बार बता रहा हूं। तो चलिए यहाँ पे चार्ट पैटर्न को हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। सबसे पहले जो मूव है उसको देखने की कोशिश कीजिए। यहाँ पे देखिए, ये आपका यहाँ से अपसाइड मूव दिखाया, उसके बाद क्या हो रहा, प्राइस आपका नीचे आ रहा, तो यहाँ पे हम लोएस्ट पॉइंट को ज्वाइन करते हैं, फिर प्राइस आपका एक और इस तरह से मूव दिखा रहा है। अब ये आपका क्या बना है, इसको अगर हम थोड़ा सा ऐसे ही कर दें तो ये क्या बना है, ये आपका एक पैटर्न है, ये आपका बना है पेनेंट पैटर्न।
अब पिनेंट का थोड़ा सा स्पेलिंग ऊपर नीचे हो सकता है, उस पर ध्यान मत दीजिए। ये आपका बना है पिनेंट पैटर्न। तो अब इसके बेसिस पे हम ट्रेडिंग डिसीजंस कैसे लेंगे, इसके ऊपर हमने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है। अब यहाँ पे देखिए ये क्या दिखा रहा है, ये दिखा रहा है कि प्राइस का कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। यहाँ से प्राइस आपका अपसाइड मूव दिखाया, उसके बाद प्राइस का रेंज यहाँ पे ज़्यादा है, यहाँ पे कम है, यहाँ पे कम है, यहाँ पे कम है, यहाँ पे कम है, मतलब प्राइस का रेंज धीरे धीरे कम हो रहा है। अगर आपको इस पैटर्न का समझ नहीं आ रहा तो सिंपल सा आप यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, कॉन्ट्रैक्शन हमें देखने को मिल रहा है। इतना तो काम कर ही सकते हैं। जैसे ही प्राइस का कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिलता है, यानी प्राइस का रेंज कम होता है, हमें क्या देखने को मिलेगा, हमें यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। इस चीज़ को हम ईजिली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। चाहे आप पैटर्न आइडेंटिफाई करो या ना करो, उस मूव को आइडेंटिफाई करो जहाँ पे आप ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम क्या करेंगे, प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है, तो यही मेरा क्या बनेगा, बाई साइड की तरफ मेरा बनेगा एंट्री पॉइंट। उसके बाद यहाँ पे जो लोएस्ट पॉइंट है ये हमारा बन जाएगा एसएल, और यहाँ पे हमने क्या किया था, बाई साइड की तरफ एंट्री लिया था। अब अगर हम टारगेट प्राइस की बात करें तो देख सकते हैं जितना लेंथ इसका होगा, यानी ये लेवल आपका 4000 से लेके ऑल द वे 3200, यानी लगभग 800 पॉइंट का ये है। तो 800 पॉइंट का यहाँ पे अपना टारगेट प्राइस भी रखेंगे, इस पैटर्न का काम है। तो अगर हम यहाँ पे एंट्री ले रहे हैं लगभग आपका 3700 के करीब या फिर 3800 इसी के आसपास एंट्री ले रहे हैं, तो यहाँ से हम 800 पॉइंट ऊपर जाएंगे, दैट मीन्स टू हम 4500 के करीब अपना प्रॉफिट बनाएंगे। तो देख सकते हैं यहाँ से प्राइस आपका ऑल द वे 4500 छोड़ दीजिए, 5200, 5600 तक गया है। यानी मुझे यहाँ पे अगर हम प्रॉफिट परसेंटेज की बात करें तो लगभग मुझे 10% से 20% का प्रॉफिट यहाँ पे आसानी से मिल जाएगा, सिर्फ इस मूव को अगर हम सही टाइम पे आइडेंटिफाई कर लेते हैं। अब इस मूव को ट्रैक करने में कितना टाइम लगा देख सकते हैं, ये अप्रैल हाफ से स्टार्ट हुआ है और मुझे जो यहाँ पे प्रॉफिट मिला जुलाई हाफ में मिला, यानी अप्रैल मई जून जुलाई लगभग आपका 4 मंथ का यहाँ पे वेट करना पड़ा। और इस 4 मंथ में हमें 10 से 20% का रिटर्न दिया, यानी जितना हमने इंतजार किया उससे ज़्यादा रिटर्न हमें दे दिया है। और अगर आप 4 टू 5 मंथ्स में 20% का रिटर्न ले रहे हैं, वो छोटा रिटर्न नहीं होता, बहुत ज़्यादा रिटर्न माना जाता। बहुत सारे लोग तो सिर्फ 12 से 15% का एनुअल रिटर्न से ही सेटिस्फाइड रहते हैं। तो यहाँ पे आपको 20% का रिटर्न मिल रहा है, वो भी 3 टू 4 मंथ्स में, एक क्वार्टर मान सकते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा रिटर्न होता है। उसके बाद हमने यहाँ पे एक पैटर्न आइडेंटिफाई करके ट्रेडिंग डिसीजंस लिया, वहाँ पे हमने प्रॉफिट बनाया। उसके बाद आगे हमें और पैटर्न आइडेंटिफाई करना। अब यहाँ पे हम सारे पैटर्न को नहीं ले रहे हैं, बहुत सारे पैटर्न है जो मिस हो जाएंगे, क्योंकि हम जो नेक्स्ट आई से देख रहे हैं, जो पैटर्न हमें ईजिली दिख जाता है तो हमें वही पैटर्न को आइडेंटिफाई करना। कभी आपको कोई पैटर्न दिखेगा, कभी कोई पैटर्न दिखेगा, इसलिए एटलीस्ट आपको सारे पैटर्न का नॉलेज होना जरूरी है, क्योंकि अगर हमें नेक्स्ट आई से एट द ट्रेडिंग जो भी पैटर्न पहले दिखता है उसके बेसिस पे ट्रेड लेंगे और लगभग जो भी पैटर्न आप वहां पे अप्लाई करोगे थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होगा आधा एक परसेंट का, लेकिन ट्रेडिंग डिसीजंस अगर आप लेते हैं तो प्रॉफिट जरूर बना के देगा। अब यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे आपका एक रेंज बाउंड मूव दिखाया है। इसके बेसिस पे भी ट्रेडिंग पोजीशंस लिया जा सकता है, इसके ऊपर हम फोकस नहीं करेंगे क्योंकि इसके ऊपर हमने ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं। अब देखिए हमें जो एक पॉपुलर पैटर्न देखने को मिल रहा है, यहाँ पे प्राइस आपका अपसाइड की तरफ जा रहा है। अगर हम यहाँ पे हाई को ज्वाइन करते हैं और लो को ज्वाइन करते हैं तो ये क्या बना रहा है, ये आपका फ्लैग पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है। ये आपका बन गया फ्लैग पैटर्न, जिसको हम लोग पॉपुलरली किस नाम से जानते हैं, फ्लैग एंड पोल पैटर्न के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि ये जो है ये इसका पोल है और जितना लेंथ पोल का होता है सेम लेंथ का यहाँ पे हम अपना टारगेट प्राइस भी रखते हैं, नहीं तो हम ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का भी यहाँ पे इस्तेमाल करते चलते हैं। अब देखिए हमें यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिला, ब्रेकआउट का जो पॉइंट है लगभग आपका 5900 के करीब है। यहाँ पे अगर हम ब्रेकआउट पॉइंट की बात करें तो ये आपका 5900। यहाँ पे हम क्या करेंगे, एंट्री लेंगे। किस तरफ एंट्री लेंगे, बाई साइड की तरफ यहाँ पे हम एंट्री लेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमारा टारगेट प्राइस क्या होगा, टारगेट प्राइस लगभग हमारा होगा, यहाँ पे अगर हम कैलकुलेट करें तो लगभग यहाँ पे हम ये जो लोएस्ट पॉइंट है 5000 करीब है और यहाँ से ऑल द वे गया 6000 करीब, यानी 1000 पॉइंट का यहाँ पे अपना टारगेट प्राइस रखेंगे। देखते हैं यहाँ पे टारगेट प्राइस को इसने हिट किया है या नहीं किया है। यहाँ पे जो हमारा एंट्री था वो एंट्री हमारा बना था इस लेवल के आसपास, यानी 5900 करीब, और यहाँ से ऑल द वे ये गया है आपका 6500 के करीब। और इनफैक्ट ये आपका गया है लेवल, हम देख लेते हैं यहाँ पे किस पर्टिकुलर लेवल तक गया है। इसके बाद देखिए प्राइस आपका आगे और ऊपर गया है और पूरे मेरे टारगेट को हिट कर दिया है। प्राइस नीचे जरूर आया लेकिन मेरा स्टॉप लॉस बहुत नीचे होगा, देख सकते हैं। इसके बाद प्राइस थोड़ा नीचे आया लेकिन एसएल को हिट नहीं किया। और यहाँ पे अगर आप इंतजार करेंगे तो यहाँ पे आपको 1000 पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से मिल जाएगा। 1000 पॉइंट का मतलब है कि यहाँ पे 15% का प्रॉफिट मिल गया और यहाँ पे हमें ज़्यादा वेट करना नहीं पड़ा, लगभग 2 से 3 मंथ में 15% का प्रॉफिट मिला, यानी 5% मंथली, जो कि बहुत ही ज़्यादा होता है। और इसके बीच में और भी बहुत सारे पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ है। जैसे आप यहाँ पे अगर आप बात कर लें तो यहाँ पे क्या बना, डबल बॉटम का फॉर्मेशन किया है और at the same time rejection of price from the bottom. That means to यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सेलर्स के तरफ से रिजेक्शन आया है।
जैसे ही सेलर्स की तरफ से रिजेक्शन आया, यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे बायर्स जो कि हैं वो स्ट्रांग होंगे। तो सारे कॉन्सेप्ट को आपको एक साथ अप्लाई करना। जब बायर्स स्ट्रांग होंगे तो हमें किसके साथ जाना, बायर्स के साथ जाना, यानी यहाँ पे हमें बाई साइड की तरफ जाना प्रेफर करना है। तो इसके बाद क्या करेंगे, हम देखेंगे कि जैसे ही ये जो पैटर्न बना है इसके ऊपर निकलेगा, यानी 6000 के ऊपर जैसे ही प्राइस निकलेगा, हम क्या करेंगे, यहाँ पे बाई साइड की तरफ पोजीशंस लेंगे और जो कैंडल 6000 के लेवल को ब्रेक करेगा उसका लोएस्ट पॉइंट यहाँ पे हमारा एसएल के रूप में काम करता हुआ दिखेगा। देख सकते हैं ये मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। यहाँ पे हम एंट्री लेंगे और फर्स्ट टारगेट प्राइस हमारा ये होगा, लगभग हमारा होगा 6700 करीब मेरा फर्स्ट टारगेट प्राइस होगा, जो कि है 700 पॉइंट करीब। तो यहाँ पे मुझे कितना प्रॉफिट मिल रहा है, लगभग 10% से 12% का प्रॉफिट मिल रहा है। यहाँ पे हमें ज़्यादा वेट करना नहीं पड़ रहा, कुछ दिनों में ही 12% का प्रॉफिट मिल रहा है। 12% का प्रॉफिट जो मिल रहा है लगभग आपका one two three four four या फाइव ट्रेडिंग सेशंस में मुझे यहाँ पे प्रॉफिट मिल जा रहा है। तो कभी-कभी आपको बहुत जल्दी प्रॉफिट मिल जाएगा, कभी-कभी आपको लॉन्ग टाइम इंतजार करना पड़ेगा। अब मैंने पहले से ही सारे पैटर्न को ड्रॉ करके रखा है, देख सकते हैं। अब इसी के बेसिस में आपको बताता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं पिन एंड पैटर्न है, इसके बेसिस पे ट्रेड लिया। इसके बाद फ्लैग पैटर्न है, इसके बेसिस पे ट्रेड लिया। और उसके बाद मैंने यहाँ पे आपको बताया था इन दोनों को इंक्लूड कर लिया था। अब यहाँ पे देखिए इनसाइड बार बना था, इसके बेसिस पे भी आप ट्रेड ले सकते हैं। यहाँ पे हमने क्या किया, ये जो दो बॉटम बनाया था इसके बेसिस पे भी हमने ट्रेड लिया और यहाँ पे इस पूरे को एक साथ ज्वाइन करते हुए हमने ट्रेडिंग डिसीजंस लिया और ये ट्रेड भी मुझे प्रॉफिट दिया। इसलिए मैं बोलता हूँ कि अलग-अलग पैटर्न का नॉलेज होना जरूरी है, जो आपको एट द टाइम दिख जाए उसके बेसिस पे आप ट्रेड ले सकते हैं। उससे पहले यहाँ पे देखिए क्या बना है, एक रेजिस्टेंस लेवल यहाँ बना है, मतलब एक हाई यहाँ पे बना, दूसरा हाई यहाँ बना, मतलब यहाँ पे दो हाई बन गया और इसको ज्वाइन करते हुए हम एक रेसिस्टेंस लाइन ड्रॉ करेंगे जो कि आगे भी कंटिन्यू रहेगा। अब जैसे ही प्राइस दूसरे रेजिस्टेंस लेवल से नीचे आया है तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, सेल साइड की तरफ जा सकते हैं और ये मेरा फर्स्ट टारगेट प्राइस रह सकता है, यानी हम यहाँ पे 6400 पे सेल साइड की तरफ जा रहे हैं और मेरा जो टारगेट प्राइस रहेगा लगभग होगा 5700 के करीब, यानी मुझे यहाँ पे भी लगभग 700 पॉइंट का प्रॉफिट मिल रहा और 700 पॉइंट का प्रॉफिट मतलब आपका यहाँ पे 11% का प्रॉफिट आप यहाँ से भी बना सकते हैं। तो देख सकते हैं हम किस तरीके से सिर्फ पैटर्न और price action को यूज करते हुए मल्टीपल तरीके से ट्रेड ले सकते हैं। आपको कोई भी तरीका प्रॉफिट दे रहा वो तरीका सही है, लेकिन वो price action के बेसिस पे होना चाहिए, आपके मन के बेसिस पे नहीं होना चाहिए। उसमें जो स्टोरी डेवलप हो रहा, जो स्टोरी हमें कैंडल से मिल रहा, वो स्टोरी फॉलो अप होना चाहिए। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या कुछ हुआ है ऊपर में।
अब यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, प्राइस आपका एक यहाँ पे हाई बना है, इससे ऊपर ये हाई बना है, मतलब हायर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, रिजेक्शन फ्रॉम द बायर्स, यानी प्राइस ऊपर जा रहा, ऊपर के लेवल पे यहाँ पे कौन नहीं मिल रहे इसको, बायर्स अवेलेबल नहीं मिल रहे हैं। जब बायर्स अवेलेबल नहीं होते हैं तो इसके अलावा और कौन होते हैं, सेलर्स होते हैं। सेलर्स यहाँ पे एंट्री करेंगे, मतलब यहाँ पे सेलर्स जो किया है वो थोड़े से स्ट्रांग होंगे, अपना स्ट्रेंथ गेन करेंगे। तो यहाँ पे हमें सेल साइड की तरफ जाना है, लेकिन कब जाना सेल साइड की तरफ, उसके लिए हमारे पास एक और चीज है। अब देखिए ये तो हमें बोल दिया कि सेल साइड की तरफ जाना है, लेकिन अगर हम यहाँ पे डिसाइड नहीं कर पा रहे कि हमें सेल साइड की तरफ कब जाना है, तो आपको यहाँ पे ट्रेडिंग नहीं लेना। उसके लिए थोड़ा सा आपको और रिसर्च करना पड़ेगा। और यहाँ पे इसका लोएस्ट पॉइंट भी है, देखिए ये लो बना है, इससे ऊपर ये लो बना है, मतलब यहाँ पे हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इन तीनों लाइन को ज्वाइन करते हुए, इन तीनों लो को ज्वाइन करते हुए एक लाइन ड्रॉ कर दिया। अब ये लाइन मुझे बताएगा कि कब हमें सेल साइड की तरफ जाना है। और यहाँ पे टारगेट प्राइस क्या होगा, हम किसी भी प्राइस पे सेल कर रहे हैं, हमारा जो सपोर्ट लेवल है लॉन्ग टर्म, ये सपोर्ट लेवल है, ये हमारा फाइनल टारगेट प्राइस होगा। प्राइस इससे नीचे जाए ऊपर जाए हमें मतलब नहीं, हम यहीं पे प्रॉफिट बुक करेंगे। तो हम सेल साइड की तरफ जाएंगे इस लेवल पे, यानी इसको क्लीन कर देते हैं, 7200 के लेवल पे सेल साइड की तरफ जा रहे हैं। और यहाँ पे हम जो प्रॉफिट बना रहे हैं लगभग आपका 6600 के करीब प्रॉफिट बना रहे हैं, यानी यहाँ पे मुझे लगभग 400 इधर और 200 इधर, 600 करीब यहाँ पे मुझे प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा। 600 का प्रॉफिट that means to 8% का प्रॉफिट। तो देख सकते हैं कितना प्रॉफिट हमें आसानी से मिलता हुआ जा रहा है। सिर्फ हम क्या कर रहे हैं, कैंडल्स के नेचर को फॉलो कर रहे हैं और जहां पे जो पैटर्न बन रहा उस पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं। कहाँ पे रिजेक्शन आ रहा है बायर्स के द्वारा, कहाँ पे रिजेक्शन आ रहा है सेलर्स के द्वारा, बस यही सब आइडेंटिफाई करना है। यानी जो नॉलेज आपके पास है वो सफिशियंट नॉलेज है, उससे आप प्रॉफिट बना सकते हैं। बस उस नॉलेज का कहाँ पे अप्लाई करना वही आपको सीखना, और वही मैं आपको इस वीडियो में price action में बताने की कोशिश कर रहा हूँ। फिर देखिए इसके बाद आगे क्या हुआ, आगे हम बढ़ते हैं। अब इसके बाद देखिए रिसेंट वाले पे हम आ गए। अब यहाँ पे देखिए प्राइस क्या किया, ये जो सपोर्ट लेवल था इसको ब्रेक करके नीचे आ गया, मतलब अब ये सपोर्ट लेवल क्या बन गया था, रेसिस्टेंस लेवल बन गया था कुछ दिनों के लिए। जब तक प्राइस इसके नीचे था ये रेजिस्टेंस लेवल बन गया था। अब क्या हुआ, कैंडल आया, ग्रीन कैंडल में स्ट्रेंथ के साथ क्या किया, इस रेजिस्टेंस लेवल को तोड़ा और वापस से इसको सपोर्ट लेवल बना दिया। और जैसे ही रेजिस्टेंस लेवल टूट के प्राइस ऊपर गया, क्लोजिंग दिया, यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हम एक बार फिर से एंट्री ले सकते हैं। किस तरफ, बाई साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं। टारगेट प्राइस क्या होगा, ये हमारा टारगेट प्राइस होगा। बाई साइड की तरफ जो एंट्री ले रहे हैं लगभग हमारा 7000 का लेवल है जहाँ पे हम एंट्री ले रहे हैं। टारगेट प्राइस है हमारा लगभग सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड करीब, यानी यहाँ पे भी मुझे 800 पॉइंट का प्रॉफिट, that means तो लगभग 12% का प्रॉफिट यहाँ पे मिल रहा है। तो देख सकते हैं हमें सिर्फ पैटर्न आइडेंटिफाई करना है, उसके बेसिस पे हमारा स्टॉप लॉस एंट्री पॉइंट सारा पहले से वेल डिफाइन हो रहा, वहाँ पे ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है, बस आपको पैटर्न आइडेंटिफाई करने में मेहनत करना होगा और सबसे पहले आपको बैक टेस्टिंग करना होगा, तभी आप लाइव मार्केट में ये सारा पैटर्न को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो ऐसे ही आप किसी भी रैंडमली कोई भी चार्ट पिक कर लीजिए, उसके प्रीवियस वन ईयर में जाइए और वहाँ पे क्या-क्या पैटर्न आप फाइंड कर सकते हैं, क्या-क्या ट्रेड ले सकते हैं वो आप फाइंड कीजिए। यहाँ पे सबसे पहले आप डेली चार्ट इस्तेमाल कीजिए, डेली चार्ट के बाद आप आवरली चार्ट इस्तेमाल कीजिए, उसके बाद आप थर्टी मिनट, फिर फिफ्टीन मिनट, फिर फाइव मिनट, ऐसे ही आपको प्रीवियस वन ईयर के मूव को देखते हुए ट्रेडिंग डिसीजंस लेना और यही आपको एक्सरसाइज आगे भी करना है, तभी आप price action को समझते हुए लाइव मार्केट में at the same time trade लेने टाइम आप पैटर्न को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब इसके बाद क्या हो रहा, यहाँ पे तो हम अपना ट्रेडिंग डिसीजंस, हमने ट्रेडिंग डिसीजंस यहाँ पे ही लिया था, उसके बाद ऊपर से प्राइस ऊपर गया, फिर नीचे आया और फिर इस सपोर्ट लेवल को क्या किया, रिस्पेक्ट किया, इसके नीचे गया लेकिन क्लोजिंग नीचे नहीं दिया है। तो यहाँ पे भी क्या कर सकते हैं, इस पार्टिकुलर लेवल पे हम बाई साइड की तरफ जा सकते हैं, यानी यहाँ पे तो नहीं, अगला कैंडल जो भी ओपन होगा ये लेवल हमारा बाई साइड की तरफ होगा और यहाँ पे हम सेम टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करते हुए। उससे पहले ये हमारा फर्स्ट टारगेट प्राइस होगा और ये सेकंड टारगेट प्राइस होगा। सेकंड टारगेट प्राइस हिट नहीं हुआ, फर्स्ट टारगेट प्राइस हिट हो गया, यानी ऑल द वे मुझे यहाँ पे प्रॉफिट मिला। कितना मिला वो हम यहाँ पे कैलकुलेट नहीं कर रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए क्या कुछ हो रहा लॉन्गर टाइम फ्रेम में। अगर आप एक चीज़ देखेंगे तो यहाँ पे आपका एक हाई बना है, उसके नीचे यहाँ पे हाई बना है, यानी यहाँ पे क्या हो रहा है, लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है। नीचे में अगर हम बात करें तो यहाँ पे लो बना है, इससे नीचे यहाँ पे लो बना है, मतलब यहाँ पे हाई लो पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है। तो जब भी आपका लोअर हाई और हायर लो बन रहा है, that means तो यहाँ पे एक पैटर्न बन रहा है। कौन सा पैटर्न होगा, सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न, जो कि आपका इस तरीके से बनता है, जिसमें आपका ऊपर में लोअर हाई और नीचे में हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन होता है। जब भी ये पैटर्न बने समझ आए सिमेट्रिकल पैटर्न है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इन दोनों लाइन को ज्वाइन करते हुए ये हमारा बन गया रेसिस्टेंस लाइन और इन दोनों लो को ज्वाइन करते हुए हमने लाइन ड्रॉ किया जो कि हमारा बन गया सपोर्ट लाइन। अब हम वेट करेंगे प्राइस के कॉन्ट्रैक्शन का। देख सकते हैं प्राइस का रेंज यहाँ पे ज़्यादा है, यहाँ पे कम हो, यहाँ पे कम हो रहा है, यहाँ पे कम हो रहा है, यहाँ पे कम हो रहा है, मतलब धीरे धीरे प्राइस का कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, प्राइस का रेंज कम हो रहा है, मतलब बहुत जल्दी यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। यहाँ पे थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। और देखिए यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिला, ये वाला ग्रीन के अंदर ब्रेकआउट दिया है, इसका लोएस्ट पॉइंट हमारा एसएल बन जाएगा और ये लेवल होगा जहाँ पे हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। लगभग वो लेवल है 8400 करीब। यहाँ पे अपने टारगेट प्राइस की बात करें तो ये अभी ओपन ही रहेगा। यहाँ पे जो हमारा टारगेट प्राइस रहेगा इसके हाईएस्ट पॉइंट और लोएस्ट पॉइंट को अगर हम ज्वाइन करें तो ये लेवल हो जाएगा लगभग आपका 6400 से लेके ऑल द वे 7200, यानी यहाँ पे लगभग आपका 800 पॉइंट्स का टारगेट प्राइस रहेगा। और यहाँ पे हम जो बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे वो किस लेवल पे लेंगे, वो लेवल्स यहाँ पे हम देख लेते हैं, लगभग आपका 8400 करीब लेंगे। तो 8400 में अगर हम 800 और ऐड करते हैं तो ये होता है आपका 9200 करीब। यही मेरा क्या बन जाएगा, टारगेट प्राइस बन जाएगा। इस तरीके से आप टारगेट का कैलकुलेशंस भी कर सकते हैं। और देखिए ऑल द वे प्राइस आपका ऊपर है और मेरे टारगेट प्राइस से भी काफ़ी ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। तो इस तरीके से यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, ट्रेड लेके प्रॉफिट बना सकते हैं। अब हो सकता है पीछे कैलकुलेशंस में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो गया, उस पर नहीं जाना, बस आपको price action समझना है और उसी के बेसिस पे ट्रेड कैसे लेना वो कॉन्सेप्ट आपको समझना है। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस तरह के और भी वीडियो हम जो आगे अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो को मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।